Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ kache aamkilaunji। ये लौंजी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसको कई जगह कई कई नामों से जाना जाता है। और मैंने ये बनारसी स्टाइल में बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसको आप कभी भी बना के खा सकते हैं और आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ कभी भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है और बहुत अच्छी बनती है और साथ में बहुत ही हेल्दी भी होती है ये। यूपी बिहार में इसको गुरम्भा भी बोला जाता है और इसके अंदर जो पांच मसाले का हम यूज़ करते हैं, खड़े मसाले का, वो बहुत ही हेल्दी होता है। तो चलिए मैं बताती हूँ।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको जरूर।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने लिया है ये आम और ये कच्चे आम है और ये मैंने लिया है आधा किलो आम लिया है मैंने और इसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है। आप चाहें तो इसको जो जैसे भी चाहें शेप में कट कर सकते हैं। उसके बाद हमें लेना है इसके साथ मसाले। तो मसाले में मैंने लिया है खड़े मसाले हैं ये, कलौंजी, मेथी, जीरा, सौंफ और राई, और ये गार्लिक मैंने छील के लिया। इसको हमको चॉप नहीं करना है, खड़े डालना है। तो इसमें जो ये मसाले हमने यूज किए हैं ये बहुत ही हेल्दी होते हैं। आपको पता है मेथी भी हेल्दी, कलौंजी भी बहुत हेल्दी होता है। यहाँ पे मैंने ये गुड़ लिया है, मैं गुड़ के साथ बनाऊंगी इसको। आप चाहें तो चीनी के साथ भी बना सकते हैं, पर गुड़ के साथ बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो अभी मैंने ले लिया है कढ़ाई, कढ़ाई को मैंने गरम कर लिया है। यहाँ मैंने डाला है ऑयल। तो यहाँ पे आप कोई सा भी ऑयल, सरसों ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। अब मैं यहाँ पे सबसे पहले ये पंचफोरन ले लूँगी। इसको हमारे यहाँ यूपी में पंचफोरन बोलते हैं, तो क्योंकि इसमें पांच खड़े मसालों का यूज़ होता है तो इसलिए इसको हम लोग पंचफोरन बोलते हैं। आप चाहो तो इसमें बहुत सारी सब्जियों में इसका यूज करके जैसे आप बना सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। इसका एक अलग ही फ्लेवर आता है अगर इसको डाल के आप बनाते हैं कोई सब्जी तो। तो यहाँ पे मैंने इसको भून लिया था अच्छे से। अब मैंने जो चॉप किया हुआ मैंगो है उसको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। यहाँ पे मैं ये गुठली भी साथ में ऐड करूँगी, इसको खाने में बहुत मज़ा आता है, तो इसलिए मैंने इसको भी साथ में ऐड कर दिया है। यहाँ पे ये आप इस टाइप का भी आम ले सकते हैं और अगर कम बीजों वाला हो वो आम भी आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा हल्दी पे वन फोर्थ ऐड किया है और स्वाद के अनुसार नमक ऐड किया है। इसके बाद इसको हम मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें कवर करके थोड़ी देर हम इसको भूनेंगे।
थोड़ी देर हमें भुनना है इसको ताकि हमारे मैंगो अच्छे से भुन जाए। उसके थोड़ा देर मैंने यहाँ कवर कर दिया है। तो आप देख सकते हैं ये मैंगो हमारा भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी इतना हमें डालना है कि मैंगो डूब जाए और ऊपर तक थोड़ा आ जाए, उतना हमें पानी इसके अंदर रखना है। तो इसमें भूनने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो देख सकते हैं आप, मैंने इसके अंदर डूब चुका, डूबा हुआ है एकदम। इतना पानी हमें रखना है क्योंकि ये बाद में थोड़ा सा वो हो जाता है, ठीक हो जाता है। तो आप ये देखते सकते हैं कि मैंगो ये गल चुका है। तो मैंगो हमें जब गल जाना है तब इसमें हमें गुड़ को ऐड करना है। तो यहाँ पर ये गुड़ मैं ऐड कर रही हूँ। गुड़ आप सोच रहे होंगे कि ये वाइट इतना क्यों है, क्योंकि यहाँ पे गुजरात में इस टाइप का ही गुड़ मिलता है, खाने में बहुत टेस्टी होता है। तो वही मैंने यूज़ किया है क्योंकि अपने यूपी में तो थोड़ा ब्राउन डार्क कलर में होता है। तो ये गल जाएगा इसी में। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कैसी है, इस टाइप का ही हमें रखना है। यहाँ पे मैंने ऐड किया है थोड़ा सा भुना हुआ जीरा और रेड चिली पाउडर। खड़ी रेड चिली आप तड़के में भी डाल सकते हैं, बाद में भी डाल सकते हैं, तो वो मैंने बाद में ऐड किया है। तो यहाँ पे मैं रेड चिली भी ऐड कर देती हूँ टेस्ट के अनुसार। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट के अनुसार रेड चिली को ऐड कर दिया। अब मिक्स करके थोड़ी देर दो से चार मिनट हमें इसे पकाना है अच्छे से। आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला का भी यूज कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं यूज़ किया है, तो आप कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। आम की लौंजी रेडी हो गई है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया है और इस तरह की थिकनेस हमें रखनी है क्योंकि जब ठंडी होगी तो ये लौंजी गाढ़ी हो जाती है। तो आपको इस तरह का रखना है। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है और इसको हम पूरी पराठे, रोटी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। तो आप भी बनाइए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये kache aam ki launji कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको पसंद आई तो शेयर ज़रूर करना, शेयर करना नहीं भूलना। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर देना ताकि आगे वाली आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। तो फ्रेंड और फ्रेंड्स, लाइक करना बिल्कुल ना भूला करिए। आपका एक लाइक हमें अधिक मोटिवेट करता है और अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए लाने के लिए। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड।